अगर आपके फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र है या गूगल है तो आप जल्दी से इन तीन सेटिंग को बंद कर दीजिएगा, नहीं तो आपका Facebook, Instagram, Snapchat, WhatsApp, Google Pay, PhonePe, Flix पे और जितने सारे ऐप हैं आपके जल्दी से जल्दी हैक हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा, आपके बैंक से सारे के सारे पैसे कट जाएंगे। और साथ में ये भी होगा कि आपके पासवर्ड भी गायब हो जाएंगे और आपका इंस्टा, फेसबुक, व्हाट्सएप सारा सिस्टम जो है बड़ी आसानी के साथ में हैक हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। क्या आपको पता है कि जो क्रोम ब्राउज़र या गूगल में एक सेटिंग होती है जो आपकी हमेशा ऑन रहती है, जिससे आपके सारे डॉक्यूमेंट्स, आपके जितने फ़ोटो हैं, जितनी वीडियो हैं, जितना भी आप भी चैट करते हो, जितना आप सर्च करते हो, सारा का सारा दूसरे प्लेटफॉर्म पर चला जाता है और वहाँ से सेल हो जाता है। उसका अच्छा खासा पैसा जो है कंपनियाँ उठा लेती हैं। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि इससे कैसे बचें। ये फ्रॉड आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है, इसलिए क्योंकि आप जानते हैं कि आजकल बैंक बैलेंस से किसी का सौ, किसी का हज़ार, किसी का पाँच सौ, किसी का दो हज़ार पेमेंट कट जाता है, किसी का व्हाट्सएप हैक हो जाता है, किसी का फेसबुक, यूट्यूब, अदर जो वेबसाइट हैं सारी की सारी हैक हो जाती हैं और पता भी नहीं चलता है लोगों का। तो उससे कैसे बचते हैं आज हमारी इस वीडियो में आप जानेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है मेरे दोस्त, आपको चले जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र पे। तो चलिए मेरे दोस्त अपने क्रोम ब्राउज़र पे चलते हैं और आपसे बात करते हैं। तो हमारे पास दूसरा फ़ोन है, इस फ़ोन से हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इसके साथ में कर सकते हैं सारा सिस्टम। तो ठीक है, तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि क्रोम ब्राउज़र के बारे में। तो सबसे पहले आपको चले जाना अपने क्रोम ब्राउज़र पे, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र पे चले जाना है। क्रोम ब्राउज़र आप देख रहे हो, क्रोम ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हो क्रोम ब्राउज़र को मैंने ओपन कर लिया है। तो इसका मैं क्या करता हूँ, स्क्रीन रिकॉर्डर लगा दे रहा हूँ, आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो। तो स्क्रीन रिकॉर्डर यहाँ पर लगाकर आपको हम बताते हैं कि आपको कैसे कैसे करना है और कौन कौन सी सेटिंग को आपको ऑफ करना है।
सबसे पहले यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे चले जाना है, ठीक है। थ्री डॉट पे जैसे यहाँ पर जाओगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है सेटिंग का ऑप्शन। तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। सेटिंग वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको मिल जाता है पासवर्ड मैनेजर का ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आ जाता है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है पासवर्ड, चेकअप और सेटिंग का ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग वाले जैसे ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिख कर आता है अदर टू सेव पासवर्ड, ठीक है, ऑफर टू सेव पासवर्ड, इसको ऑफ कर देना है। और यहीं पर लिखा है कि auto sign in. Auto sign in का मतलब होता है जब आप कोई फ़ोटो या कोई गैलरी, जब आप कोई फ़ोटो या गैलरी यहाँ पर की कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो तो यहाँ पर ऑटो फिल मांगता है या ऑटो ऑल मांगता है, यहाँ पर सब चीज़ अलाउ कर देते हो, उसी का प्रॉब्लम होता है। तो इस यहाँ से इसको भी ऑफ कर देना है, ठीक है मेरे दोस्त। उसके बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना है। जैसे आप यहाँ से बैक होंगे तो यहीं पर आपको देखने को मिल जाता है नीचे पेमेंट मेथड का ऑप्शन, ठीक है। तो पेमेंट मेथड के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे पेमेंट मेथड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिख कर आता है save and fill payment method, तो यहाँ पर इसको क्या करना है, आपको बंद कर देना है, ठीक है मेरे दोस्त। आपको इतनी सेटिंग कर देनी, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक होना है। जैसे आप बैक होंगे तो यहाँ पर आपको नीचे की ओर देखने को मिल जाता है सेफ्टी चेक, ठीक है। तो सेफ्टी चेक पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है आपका अपडेट और password जो जीमेल आप डाल रखे हैं, और यहीं से password सेव टू डिवाइस का ऑप्शन और सेफ ब्राउजिंग पे आपको क्लिक करना है। सेफ ब्राउजिंग पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन लगा हुआ है और यहाँ पर नो प्रोटेक्शन नॉट रिकमेंडेड, तो यहाँ पर आपको यहाँ कर देना है नो प्रोटेक्शन नॉट रिकमेंडेड, ठीक, इसको ऑफ कर देना है। बस आपको इतना कर देना है और बाकी सब चीज़ आपका ऑफ हो जाएगा। अब आपका डाटा कभी लीक नहीं होगा। बस आपको इतनी ही सेटिंग करनी है, ठीक है मेरे दोस्त। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेरे दोस्त वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।